जय हिंद दोस्तों, आज के सेशन में हम लोग जीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। दोस्तों जैसे कि हम लोग जानते हैं कि प्रत्येक दिन हम लोग थर्टी एमसीक्यू क्वेश्चंस को कवर करते हैं, तो आप लोगों का काम है बढ़िया तरीके से समझना है और लास्ट में स्कोर भी बताना है कि तीस में से कितना राइट आंसर आप लोग का सही हुआ है। इनके बीच थोड़ा सा थ्योरी भी हम लोग स्टडी करेंगे और एमसीक्यू क्वेश्चंस को भी स्टडी करने वाले हैं। तो चलिए देखिए, क्वेश्चन है कि स्मूथ पेशियाँ उपस्थित होती है, जो चिकनी पेशी होती है वो कहाँ उपस्थित होती है? शिराओं में, यूट्रस में, धमनियों में या फिर इनमें से सही। आप लोगों का काम है कमेंट बॉक्स में राइट आंसर को कमेंट करना है। क्लियर है? चलिए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। सभी जगह पर स्मूथ पेशियाँ उपस्थित होती है, शिरा में भी होता है, यूटेरस में भी होता है और धमनी में भी होता है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग इनको समझने से पहले टिश्यू को सब समझते हैं, ठीक है। देखिए टिश्यू का मतलब होता है ऊतक, और ऊतक किनको कहा जाता है? तो कोशिकाओं के ऐसे समूह, कोशिकाओं के ऐसे समूह जो एक जैसा कार्य करे उनको ऊतक कहेंगे, ठीक है। कोशिकाओं का ऐसा समूह जो एक जैसा कार्य करे। अब ये सेल यानी कि कोशिका किनको कहा जाता है? तो शरीर की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को ही कोशिका कहते हैं। इस प्रकार से जो बिल्डिंग बनता है वो छोटा छोटा ईंटा से मिलकर के बनता है, तो ये जो बिल्डिंग है उनके लिए जो ईंटा है वो छोटा कोशिका हुआ। उसी प्रकार से हमारा शरीर छोटे छोटे कोशिकाओं से मिलकर के बना होता है। कोशिका से ऊतक बनता है, ऊतक से ऑर्गेन बनता है, ऑर्गेन से ऑर्गेन सिस्टम और उनके बाद बॉडी का निर्माण होता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं टिश्यू का प्रकार। देखो अगर ऊतक देखा जाए तो मोस्टली चार प्रकार को होता है। टिश्यू को चार प्रकार से डिवाइड किया गया है। पहला अगर बात किया जाए तो उपकला ऊतक, नोट डाउन करते चलिए। दूसरा है संयोजी ऊतक, तीसरा है पेशी ऊतक और चौथा हो गया तंत्रिका ऊतक। क्लियर है? अगर हम उपकला टिश्यू के बारे में देख लेते हैं तो उपकला टिश्यू का भी दो प्रकार होता है। पहला हो गया सरल उपकला ऊतक और दूसरा हो गया जटिल उपकला ऊतक। क्लियर है? और सरल उपकला ऊतक का तीन प्रकार होता है। सरल उपकला का तीन प्रकार होता है। एक होता है स्क्वामस होता है, एक होता है क्यूबॉइडल और नेक्स्ट है कोलम्बर। ठीक है ना। स्क्वामस का मतलब होता है शल्कीकार सरल उपकला ऊतक, नेक्स्ट घनाकार सरल उपकला ऊतक और फिर खंभानुमा सरल उपकला ऊतक। तो इस प्रकार से सरल उपकला ऊतक का एग्जाम्पल हुआ, जो कि अधिकतर नस वगैरह फेफड़ों में अधिकतर पाया जाता है, ठीक है। नस हो गया, किडनी हो गया, या फिर ओवम स्पर्म हो गया, फेफड़ा होगा, सलाइवरी ग्लैंड वगैरह, इस सब चीज़ में सरल उपकला ऊतक पाया जाता है, ठीक है, नसों में अधिकतर पाया जाता है। नेक्स्ट अगर बात किया जाए संयोजी, संयोजी में क्या होता है कि हमारी पूरे बॉडी को कनेक्ट करके रखता है, जिसमें बोन होता है, ठीक है, और ब्लड बोल सकते हैं, बोन ब्लड, ये आपका संयोजी ऊतक हो गया। पेशी, पेशी में जैसे कि चिकनी पेशी हो गया है ना, मांसपेशी वगैरह पेशी उपकला ऊतक के अंदर में आता है, मांसपेशी वगैरह होता है इसमें, ठीक है। और अगर बात कर लेते हैं तंत्रिका में, तो तंत्रिका में तंत्रिका कोशिका होता है, जो कि नर्व सेल्स वगैरह होता है, जो इंफॉर्मेशन को पूरा बॉडी में फैलाने का काम करता है, और एक्सटर्नल जो भी इंफॉर्मेशन वो हमारे ब्रेन तक पहुंचाने का काम इन्हीं का होता है। क्लियर है। टेस्ट हो गया, चाहे जो चीज़ हम लोग देख रहे हैं या फिर जो फील कर रहे हैं, ये सब मैसेज हमारे ब्रेन तक पहुंचाया जाता है इन्हीं टिश्यू के जरिए। तो ये टिश्यू का छोटा मोटा जानकारी। चलिए तो क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देखिए कि पादप ऊतकों के पादप ऊतकों में परिपक्वता की अवस्था में जीवित प्रोटोप्लाज्म का अभाव होता है। तो प्रोटोप्लाज्म का अभाव किसमें होता है? तो ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन है कोलेनकाइमा, स्क्लेरेनकाइमा, एपिडर्मिस या फिर ट्रेकिड्स। बताइएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा स्क्लेरेनकाइमा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा स्क्लेरेनकाइमा। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन को ध्यान से समझते चलना, जो कि हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखिए बोर्ड आया कि संयोजी ऊतक में पाए जाने वाले श्वेत तंतुओं का निर्माण होता है। श्वेत तंतुओं का निर्माण कहाँ से होता है? तो मायोसिन के द्वारा, इलास्टिन के द्वारा, रेटिकुलम तंतुओं के द्वारा या फिर कोलेजन तंतु के द्वारा। तो बताइएगा इसको राइट आंसर क्या होगा। देखिए संयोजी ऊतक जिसमें ब्लड वगैरह होता है और बोन होता है, इसमें जो सफ़ेद तंतु होता है वो आपका कोलेजन तंतु के द्वारा उत्पन्न होता है। क्लियर है, कोलेजन तंतु के द्वारा होता है, जिनको एक्चुअल में टेंडेंट और लिगामेंट भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, टेंडेंट के द्वारा आपस में जुड़ा होता है। देखिए अगर हम बात कर लेते हैं लिगामेंट, लिगामेंट क्या करता है? तो पेशी को हड्डी से जोड़ने का काम करता है। और जो टेंडेंट होता है वो बोन को बोन से जोड़ने का काम करता है। तो एक अस्थि को दूसरी अस्थि से जोड़ने का काम करता है टेंडेंट। और लिगामेंट क्या करता है? पेशी को मतलब मांसपेशी को हड्डियों से जोड़ने का काम करता है लिगामेंट। तो ये लिगामेंट और टेंडेंट याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए कि एरिओलार ऊतक मौजूद होते हैं। एरिओलार ऊतक किसमें मौजूद होते हैं? अस्थि ऊतकों के बीच, तंत्रिका ऊतकों के बीच, संयोजी ऊतकों के बीच या फिर पेशी ऊतकों के बीच। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा संयोजी ऊतकों के बीच, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि फ्लोएम का कार्य क्या होता है। तो देखिए जो कॉम्प्लेक्स टिश्यू होता है इनका दो पार्ट होता है। प्लांट में जो कॉम्प्लेक्स टिश्यू होता है उनका दो पार्ट होता है, एक होता है जाइलम, एक होता है फ्लोएम। जाइलम का काम होता है कि जड़ से पत्तियों तक मिनरल्स और वाटर को पहुंचाना, और फ्लोएम का काम होता है कि भोजन, पत्तियों जो भोजन बनाता है स्टार्च के फॉर्म में, उस भोजन को पूरे बॉडी में फैलाने का काम होता है फ्लोएम। तो फ्लोएम का काम क्या होता है? भोजन का संवहन करना। देखिए ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। और जल का संवहन करना जाइलम का काम होता है, भोजन का संवहन करना फ्लोएम का काम होता है। पौधों को सहारा कौन देता है? तो तना, ठीक है, प्रकाश संश्लेषण जिनके द्वारा पेड़ पौधा अपना भोजन बनाता है उस प्रोसेस को कहा जाता है फोटोसिंथेसिस। क्लियर है? और इन्हीं के कारण पेड़ पौधा को स्वपोषी भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि रेखित पेशियां उपस्थित होती है। रेखित पेशियां कहाँ कहाँ उपस्थित होती है? हाथों में, गर्दन में, पैरों में या फिर इनमें से सभी। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। रेखित पेशियां उपस्थित होती है इनमें से सभी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, ब्रश बार्डर एपिथेलियम पाए जाते हैं। ब्रश बार्डर एपिथेलियम कहाँ उपस्थित होता है? तो फेलोपियन ट्यूब में, आमाशय में, छोटी आंत में या फिर इनमें से कोई नहीं। फेलोपियन ट्यूब जो कि जो कि फीमेल बॉडी में पाया जाता है, आमाशय जो कि पेट में पेट होता है जो कि एच जिसके अंदर में एच पाया जाता है, रेनिन और पेप्सिन पाया जाता है। तो यहाँ क्वेश्चन है कि एपिथेलियम टिश्यू कहाँ पर पाया जाता है। देखिए अगर एपिथेलियम के बारे में बात कर लेते हैं तो ये आपका छोटी आंत में पाया जाता है, ठीक है। चिकनी सतहों को बनाने में एपिथेलियम टिश्यू का यूज होता है। तो चिकनी सतह आंत में होता है तो छोटी आंत इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, एपिथेलियम टिश्यू। अगला क्वेश्चन देखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लंबी अस्थि के सिरे दूसरी अस्थि से जुड़े होते हैं तो किन के जरिए? अस्थि को अस्थि से जोड़ जोड़ता है तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए आप लोग कमेंट कीजिएगा। कार्टिलेज के द्वारा, लिगामेंट के द्वारा, टेंडन के द्वारा या फिर संयोजी ऊतक के द्वारा। बोन को बोन से जोड़ता है लिगामेंट, ठीक है। और जो टेंडेंट है, ठीक है ना, ये क्या करता है, टेंडेंट जो है वो पेशी को बोन से जोड़ता है। इस चीज़ को याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जीव विज्ञान की शाखा जिसमें प्राणियों की पहचान, नाम पद्धति और वर्गीकरण का अध्ययन किया जाता है कहलाती है। क्वेश्चन यहाँ है कि जीव विज्ञान की शाखा जिसमें प्राणियों की पहचान, नाम पद्धति और वर्गीकरण का अध्ययन कहलाता है उनको क्या कहेंगे? तो फाइटोजियोग्राफी, मार्फोलॉजी या फिर एकोलॉजी या टैक्सोनॉमी। तो बताइएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा टैक्सोनॉमी, जिसमें नाम पद्धति के बारे में बताया जाता है। देखिए अगर वर्गीकरण के बारे में देख लेते हैं तो वर्गीकरण का मतलब होता है जीवों को एक जीवों को कालखंडों में बांटना, ठीक है, इसमें उनके species, genus, family, order, class, phylum, kingdom, ठीक है, डोमेन, लाइफ, इन सब को देखते हुए जीवों को अलग अलग कालखंडों में बांटा जाता है ताकि उनकी पहचान, उनका बिहेवियर, उनका रहन सहन आसानी से समझा जा सके, ठीक है। इस प्रकार से पूरे प्राणी जगत को पांच कालखंडों में बांटा गया है, ठीक है। इसमें से पहला होता है मोनेरा, प्रोटिस्टा, तीसरा है फंगी, ठीक है, चौथा हो गया प्लांटी और पांचवा हो गया एनिमेलिया, ठीक है, चौथा हो गया प्लांटी। तो इस प्रकार से पांच भागों में बांटा गया पूरे प्राणी जगत को। मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगी जिसको फंजाई भी कहा जाता है, प्लांटी और फिर एनिमेलिया। मोनेरा सबसे छोटे जीवों को रखा गया है, बैक्टीरिया वायरस को। प्रोटिस्टा उनसे बड़े जीवों को रखा गया है जो सिंगल सेल एनिमल होता है, ठीक है। आ, फंगिस में फंगस में आ, जितनी भी काई वगैरह, कवक वगैरह है, red fungus, blue blue green algae वगैरह को रखा गया इसमें। प्लांटी में प्लांट कैटेगरी जितना भी है, bry thallophyta, bryophyta, pteridophyta, gymnosperm, angiosperm, इन सबको रखा गया। और प्लांट अगर एनिमेलिया के बारे में देख लेते हैं तो इनको भी दो भागों में बांटा गया। पहला है वर्टिब्रेटा और दूसरा है इनवर्टिब्रेटा।
वर्टिब्रेटा का मतलब होता है जिसके पास रीढ़ की हड्डी पाया जाता है, और इनवर्टिब्रेटा जिसके पास रीढ़ की हड्डी नहीं पाया जाता। तो इस प्रकार से पूरे प्राणी जगत को पांच खंडों में विभाजित किया गया ताकि उनको बढ़िया तरीका से समझा जा सके। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? टैक्सोनॉमी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने कि टैक्सोनॉमी के जनक किसे कहा गया है? टैक्सोनॉमी के जनक किनको कहा गया है? लाइनियस को, क्रिक को, डार्विन को या फिर मेंडल को? तो लीनियस, देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा मेंडल। टैक्सोनॉमी के जनक किनको कहा गया है? तो मेंडल इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्गीकरण का मूल इकाई क्या है? स्पीसीज, वैरायटी, फैमिली या फिर जीनस। देखिए यहाँ पर है, पहले किंगडम आता है, फिर phylum, class, order, family, genus और लास्ट में आता है स्पीसीज। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्पीसीज। ये क्या है? मूल इकाई है स्पीसीज। क्लियर है। और यहाँ पर देखिए जो कि कंप्लीटली बांटा गया है, प्रोटिस्टा, ठीक है, फिर पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, ये आपका जितना भी है ना ये जीवों को बांटा गया इस प्रकार से, ठीक है, आ, जो कि इनवर्टिब्रेटा के अंदर में होता है। इनवर्टिब्रेटा किस प्रकार से बांटा गया है, प्रोटोजोआ हो गया, पोरीफेरा हो गया, सिलेंट्रेटा हो गया, प्लेटीहेलमिन्थिस हो गया, निमेटोडा हो गया और एनेलिडा हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद आर्थ्रोपोडा हो गया, मोलस्का हो गया, इकाइनोडर्मेटा हो गया और हेमिकोडेटा हो गया। उसके बाद आता है आपका वर्टिब्रेटा। वर्टिब्रेटा में आपका है वर्टिब्रेटा कोडेटा को कहा जाता है, जिसमें पाइसेस होता है मछली, एम्फीबियन होता है, एविस मतलब कि पंछी, रेप्टाइल जो रेंग के चलता है, और लास्ट में मेमल्स जो कि अपने बच्चों को दूध पिलाता है। इस प्रकार से पूरे प्राणी जगत को देखिए यहाँ पे बांटा हुआ है। प्रोटोजोआ के अंदर में एमोबा वगैरह आता है, पोरीफेरा के जगह पर स्पंज वगैरह आता है, सिलेंट्रेटा के जगह पर, सिलेंट्रेटा के एग्जाम्पल है ये सब, हाइड्रा आता है, प्लेटीहेलमिन्थिस में प्लेनेरिया वगैरह आता है, निमेटोडा निमेटोड्स ही आता है, एनिलिडा में अर्थवर्म वगैरह केचुआ वगैरह आता है, आर्थ्रोपोडा मतलब कीड़ा वगैरह, देखिए चींटी आर्थ्रोपोडा के अंदर में आता है। आर्थ्रोपोडा का पहचान क्या है? छः जोड़ा लेग होता है इसमें, ठीक है, सॉरी छः जोड़ा नहीं, तीन जोड़ा लेग होता है और काउंट कीजिएगा तो छः गो पैर होता है इंसेक्ट का। मोलस्का में स्नेल वगैरह होता है जिसके ऊपर में कवच होता है, इकाइनोडर्मेटा में जेलीफिश वगैरह स्टारफिश वगैरह हो गया, और हेमिकोडेटा में एक ही आपका है, है ना, ब्लेनोग्लोसस। तो इन सबको याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्पेसीज इसका राइट आंसर हो जाएगा जो कि वर्गीकरण का मूल इकाई है। अगला क्वेश्चन देखिए, शैवाल इससे संबंधित है, इनमें से किससे शैवाल संबंधित है? टेरिडोफाइटा, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा या फिर सभी। शैवाल, शैवाल इनमें से सभी में आता है, ठीक है ना, शैवाल। चलिए आगे देख लेते हैं, इनमें से सभी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, द्विपद नाम पद्धति के प्रस्तावक कौन थे? Carolus Linnaeus, John Ray, A P Decandolle या फिर ए एल डिजू डिजुलियन। देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा लाइनिस, ठीक है, कैरोलस लीनियस इसका राइट आंसर होना चाहिए, कैरोलस लीनियस, ठीक है। यहाँ पे लाइनिस लिखा है, इसका राइट नेम हो गया कैरोलस लीनियस। द्विनाम पद्धति इन्होंने ही दिया था। जैसे कि मनुष्य, तो मनुष्य का साइंटिफिक नेम क्या होता है? होमो सेपियंस। तो होमो और सेपियंस दो नाम से बना हुआ है मनुष्य का साइंटिफिक नेम, ये नाम दिया हुआ है कैरोलस लीनियस के द्वारा। क्लियर है। इसी प्रकार से जैसे कि मोर, मोर का साइंटिफिक नेम हो गया पावो क्रिस्टेटस। क्लियर है। तो इस प्रकार से आप लोग को मैक्सिमम 20 से 25 नाम याद रखिएगा जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि धान का साइंटिफिक नेम हो गया, टाइगर का साइंटिफिक नेम हो गया, है ना, पैंथेरा टाइग्रिस होता है, शेर का पैंथेरा लियो होता है, फैमिलिस डोमेस्टिका जो कि कुत्ता का है, ठीक है, पावो क्रिस्टेटस जो कि मोर का है। तो साइंटिफिक नेम इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि शैवाल कोशिकाओं में संचित भोजन होता है। शैवाल कोशिकाओं में किस फॉर्म में भोजन संचित होता है? स्टार्च के फॉर्म में, ग्लाइकोजन के फॉर्म में, ग्लाइकोजन और फैट के फॉर्म में या फिर फैट के फॉर्म में। तो जैसे कि हम लोग जानते हैं कि जो पेड़ पौधा होता है उसमें स्टार्च के फॉर्म में भोजन स्टोर होता है, और ये भोजन बनता किस प्रोसेस से? फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस। अगला क्वेश्चन देखिए कि आइकेन, आइकेन का एल्गन सहयोगी कहलाता है, क्या कहलाता है? माइकोवा यांट या फिर फाइकोवायाट, उपयुक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, यानी कि फाइकोबायाट, ठीक है, फाइकोबायाट इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन देखिए कि टेरिडोफाइटस कह सकते हैं। टेरिडोफाइटस, देखिए टेरिडोफाइटस में जितनी भी पौधा होता है सब डेकोरेशन के काम में यूज किया जाता है। क्लियर है। तो ये समुद्री पौधे हैं या अश्वपुच्छ है, क्लब माशेक है या फिर फर्न। तो बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए एक प्रकार का फर्न होता है, टेरिडोफाइटस में क्या होता है? फर्न। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए कि जिम्नोस्पर्म इसके द्वारा अभिलक्षणित होते हैं। तो देखिए प्लांट जो होता है उनको भी लगभग पाँच या छः प्रकार से बांटा गया। पहला है थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और फिर एंजियोस्पर्म। तो अगर जिम्नोस्पर्म देखा जाए तो इनमें जो फल होता है उसके ऊपर में कोई कोटिंग नहीं होता है, ठीक है। और दूसरा बात है कि इनका कोई भी फूल नहीं होता है, जिम्नोस्पर्म में फूल नहीं होता है बट फल होता है और फल के ऊपर में कवर नहीं होता है। एंजियोस्पर्म में फूल होता है और फूल के ऊपर में कम्प्लीटली कवर होता है, जैसे कि आम, ठीक है, ये एंजियोस्पर्म का एग्जाम्पल है। और पाइनस साइकस देखा जाए तो वो हो गया आपका जिम्नोस्पर्म का एग्जाम्पल। तो यहाँ पर है कि जिम्नोस्पर्म इसके द्वारा अभिलक्षणित होते हैं, क्या होता है, पंखमय बीज होते हैं, अचल नर गैमिट होते हैं, नग्न बीज होते हैं या फिर वास्तविक फल होते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया, नग्न बीज होता है, यानी बीज के ऊपर कोई भी कोटोन नहीं होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि न्यूमैटिक अवस्थियाँ, सॉरी न्यूमेटिक अस्थियाँ किसमें पाई जाती है, व्हेल में, चर्प में, मोर में या फिर डॉल्फिन में। तो न्यूमैटिक अस्थियाँ पाई जाती है मोर में, याद रखिएगा। अब मोर का साइंटिफिक नेम क्या है, पाओक्रिटेटस, पाओक्रिस्टेटस। अगला क्वेश्चन देखिए, बंदर को निम्नलिखित में से किस संघ में रखा गया है? तो हम लोग जानते हैं कि बंदर जो अपनी बेबी को दूध पिलाता है, तो इसीलिए इनको मैमल्स कैटेगरी में रखा गया है। रेप्टाइल्स बोला जाता है जो रेंग करके चलता है, जैसे कि क्रोकोडाइल, जैसे कि कछुआ, स्नेक, ये सब रेप्टाइल कैटेगरी में हो गया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है कि कपास मांस के नाम से निम्नलिखित में से किसको जाना जाता है? कपास मांस, ये एक्चुअल में कपास नहीं है, ठीक है ना, कपास मांस किसी किसी और को कहेंगे। क्वेश्चन देखिए, ऑप्शन है रिक्शिया, स्फेगमन को, मार्केंसिया को या फिर फर्न को। तो देखिए इसका राइट आंसर हो गया स्फेगमन। स्फेगमन को ही कपास मांस के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित वर्गों में से किसमें जंतुओं की संख्या सबसे अधिक होती है? ठीक है, किस वर्ग में जंतुओं की संख्या सबसे अधिक होती है? तो मैमल्स का, रेप्टिलिया का, इंसेक्टा का, इंसेक्ट जिसको कहेंगे, या फिर पाइस पाइसिस। पाइसिस का मतलब होता है मछली। इंसेक्टा आर्थ्रोपोडा को कहा जाता है, जिसका पैर आपस में जुड़ा होता है, जो कि एग्जाम्पल दिए थे एंट, चींटी। रेप्टिलिया ये है, ठीक है, छिपकली। और मैमल्स जिसे कि बंदर, जानवर, मनुष्य। तो देखिए सबसे ज़्यादा इंसेक्ट कैटेगरी यानी कि आर्थ्रोपोडा कैटेगरी, आर्थ्रोपोडा संघ का जीव सबसे ज़्यादा होता है, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए अंडा देने वाली स्तनधारी निम्न में से कौन है? इनमें से कौन अंडा देने वाली आ, अंडा देने वाली स्तनधारी है? स्तनधारी होते हुए अंडा देती है। तो प्लेटिपस हो गया, मनुष्य, बाघ या फिर व्हेल। इसका राइट आंसर हो जाएगा प्लेटिपस। प्लेटिपस एक ऐसा स्तनधारी है जो बच्चा ना दे करके अंडा देती है। क्लियर है? नेक्स्ट वन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एम्फीबियन जंतु है? एम्फीबियन उभयचर को कहा जाता है जो जल और थल दोनों में रह सकता है। तो मेंढक, बगुला, छिपकली या फिर घोड़ा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मेंढक। देखिए मेंढक अगर देखा जाए तो ये अगर स्थल में रहता है तो फेफड़ा से सांस लेता है। हाइबरनेशन के कंडीशन में ये स्किन से सांस लेता है, जब पानी के अंदर आता है तो गिल से सांस लेता है, गलफड़ा से, ठीक है ना। गिल इनके पास नहीं होता, गलफड़ा होता है। तीन तरीकों से यह सांस ले सकता है और ये एक प्रकार का एम्फीबियन प्राणी है। निम्नलिखित में से कौन एम्फीबियन वनस्पति है? ठीक है, तो देखिए ऑप्शन आप लोगों के सामने है रिक्सिया, आम, साइकस या फिर फर्न। वनस्पति जो कि एम्फीबियन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा रिक्सिया। रिक्सिया वनस्पति जो कि एम्फीबियन है, यानी कि जल और थल दोनों में रह सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए, विटामिन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने किया था? तो फंक ने, ल्यूवेनहुक ने, आल्टमान ने या फिर सी बेंटा ने। तो देखिए फंक नाम का वैज्ञानिक जिन्होंने सबसे पहले विटामिन शब्द का प्रयोग किया था। अगर विटामिन देखा जाए तो दो प्रकार को होता है, एक होता है वाटर सोल्यूबल और दूसरा होता है फैट सोल्यूबल। तो वाटर सोल्यूबल में याद रखिएगा बी और सी, ये वाटर सोल्यूबल विटामिन है। और फैट सोल्यूबल से याद रखिएगा K E D A, vitamin K, vitamin E, vitamin D और विटामिन ए, ये फैट सोल्यूबल विटामिन है। और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फंक। नेक्स्ट वन देखिएगा, निम्न में से कौन सा विटामिन फैट में घुलनशील नहीं है? तो फैट में घुलनशील नहीं है वो विटामिन बी और विटामिन सी। यहाँ पे विटामिन बी है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन बी। देखिए विटामिन ए का साइंटिफिक नेम रेटिनॉल, जो रतौंधी नामक बीमारी होता है जो हमारे आंखों को डैमेज करता है। और ऑरेंज कलर का जितने भी फल या सब्जी है जिसमें विटामिन ए अधिकतर पाया जाता है, मुख्य स्रोत, जिसमें से पपाया, कैरोट इनको बोल सकते हैं, जो कि विटामिन ए का रिच सोर्स है। ठीक है, मछली का ऑयल वगैरह भी है। विटामिन बी से बेरी बेरी नामक रोग होता है। एक्चुअल में विटामिन बी नहीं होता, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स होता है, क्योंकि विटामिन बी के अंदर में भी बहुत सारे विटामिन होता है, जैसे vitamin B one, B two, B three, B five, B seven ऐसे करके होता है, बी नाइन, बी ट्वेल्व। ठीक है, विटामिन के जी को ब्यूटी विटामिन कहा जाता है और विटामिन ई को ब्यूटी, देखिए विटामिन ई को ब्यूटी विटामिन कहा जाता है और विटामिन के जो कि रक्त का थक्का जमाने में काम आता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए कि दूध में उपस्थित शर्करा ग्लूकोज होता है, माल्टोज होता है, लैक्टोज होता है या फिर फ्रक्टोज होता है। बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। दूध में उपस्थित शर्करा को, शुगर को लैक्टोज कहा जाता है, याद रखिएगा। और रेनिन नाम का एंजाइम जो कि लैक्टोज को पाचन करता है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट वन है कि पेलेग्रा बीमारी का नाम है, ये किसकी कमी के कारण होता है? पेलेग्रा किन की कमी के कारण होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थायमीन के कारण, एस्कॉर्बिक अम्ल के कारण, नियासिन के कारण या फिर कैल्सीफेरॉल के कारण। ये एक्चुअल में विटामिन डी होता है कैल्सीफेरॉल, और थायमीन एक्चुअल में विटामिन बी होता है, एस्कॉर्बिक अम्ल विटामिन सी होता है। आप लोग कमेंट कीजिएगा नियासिन कौन सा विटामिन होता है और इनका राइट आंसर को कमेंट कीजिए। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नियासिन। नियासिन की कमी से ही पेलेग्रा नामक रोग होता है। क्लियर है, नियासिन नामक आ, मिनरल से ही। अगला क्वेश्चन देखिए कि हाथी पाँव एलिफेंटेसिस जो बोलेंगे, हाथी पाँव बीमारी निम्न में से किसके द्वारा जनित होता है, किनके कारण होता है? देखिए स्कैरिस है, सॉरी स्कैरिस नहीं, वुचेरिया है ना, इनको वुचेरिया बोलेंगे। तो वुचेरिया नामक जीवाणु से ही हाथी पाँव होता है, एलिफेंटेसिस, जिसमें से जो पाँव होता है बहुत ज़्यादा फूल जाता है। ये किनके कारण होता है? जीवाणु या फिर हेलमिंथ, प्रोटोजोआ या वायरस। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा हेलमिंथ। ठीक है, वुचेरिया नामक ये जीवाणु, जीवाणु नहीं है, हेलमिंथ है। क्लियर है, जो कि एलिफेंटेसिस बीमारी को कजेज करता है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.